Good morning friends, welcome back to channel. This is Subrat working as associate in SBI. कैसे हैं सब लोग? आइए सब अच्छे होंगे, अच्छे पढ़ाई कर रहे होंगे। फाइनली जो मेल है आना शुरू हो गया है SBI junior associate का JOINING के लिए। आ, बस उन, अभी उनका ये क्वेश्चन है कि सर आ, एक वीडियो बनाइए कि आ, जब हमारा रिपोर्टिंग टाइम है AO में, AO में करना है, सो उससे JOINING तक मतलब ब्रांच तक क्या प्रोसेस है, मैं आपको detail में ये सब बताता हूँ, ठीक है। क्या करना है, क्या नहीं करना है और क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन वगैरह रहता है, कहाँ पे मतलब कितने दिन के अंदर आपको ब्रांच मिलेगा, सब कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहले बता दूँ आपका जो JOINING डेट है ना ट्वेंटी फर्स्ट को ही है। सो अभी कुछ सर्कल का मेल आ, मतलब आ गया है, कुछ सर्कल का बाकी है भाई, आपको सोलह सत्रह तक आ ही जाएगा सब सारे स्टेट का मेल, ठीक है। तो ट्वेंटी फर्स्ट को JOINING होगा। देखो JOINING के दिन ना आपको कहाँ पे रिपोर्ट करना होगा, AO पे, मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस। AO से क्या होता है कि आपका सारे डॉक्यूमेंटेशन JOINING process शुरू होता है और उसी दिन से आपका जो सैलरी है वो स्टार्ट हो जाएगा। AO में क्या होता है, आप, आप जैसे DV के टाइम दो रेफरी का फॉर्म फिलअप किए होंगे, AO पे वहाँ पे भी उसी दो रेफरी, रेफरी का फॉर्म फिलअप करना है। एक कलेक्टर ऑफिस या फिर पुलिस वेरिफिकेशन के लिए फॉर्म फिलअप करना है। एक जैसे बताया था L F C leave fare concession, ये इसके लिए भी आपको मतलब फिलअप करना है। सो कुछ ऐसा ही है जो आपको वहाँ पे करना है AO पे, और वहाँ पे ही आपका JOINING होगा। देखो आ, वहाँ पे और क्या है, आपका P P F I D create होगा, आपका सैलरी अकाउंट क्रिएट होगा, क्रिएट होगा वगैरह वगैरह। जिन लोगों ने बैंक अकाउंट नहीं, देखो बैंक अकाउंट अगर आपके पास है SBI का, आप जिस स्टेट से भी हो कोई मतलब नहीं, वो ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक है। बट है तो क्या होता है कि उसी AO पे ना आपका सब कुछ उसी एक दिन में ख़त्म हो जाता है, ठीक है, एक दिन या फिर दो दिन में ख़त्म हो जाता है। अगर आपके पास अकाउंट नहीं है फिर आप ब्रांच आके अकाउंट खोलोगे तो फिर आपको फिर से उनको देना पड़ेगा। सो ये प्रोसेस थोड़ा सा लेंदी हो जाता है। सो अगर बैंक अकाउंट नहीं खुले भाई, एक दिन का काम है, जाके अकाउंट खोल लो, ठीक है। सो ये सारे जो JOINING process है वहाँ पे ख़त्म होगा और आपके एल एच ओ से कोई आ, आएंगे सर, आपको गिफ्ट वगैरह देंगे, फोटो सेशन होगा, सब कुछ होगा वहाँ पे। ये रहा AO का काम। एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस से देखो, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस से आपको क्या क्या अलर्ट होगा, RBO, ठीक है, रीजनल ऑफिस। RBO में क्या है, हाँ कितने दिन लगता है ये सब बता रहे थे ना आप। आरबी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस से आप शायद आपको उसी दिन RBO पे ट्रांसफ़र किया जाए या फिर अगले दिन, मतलब मान लो उसी दिन से एक दो दिन, मतलब हर कोई जगह ऐसा नहीं होता है, किसी जगह पे आपको एक दिन में शिफ्ट कर देंगे, मतलब ट्रांसफ़र कर देंगे, किसी जगह पे उसी दिन कर देंगे, किसी जगह पे दो दिन लगाएंगे, ठीक है। सो आप मान के चलो एक दिन दो दिन के अंदर आपका RBO में मतलब ट्रांसफ़र हो जाएगा। सो RBO से क्या करते हैं, RBO में जाके आपका ब्रांच अलर्ट होता है, ठीक है। ब्रांच अलर्ट आरबीओ कब करता है? आप जिस दिन ट्रांसफ़र होकर जाओगे, JOINING डेट है आरबीओ में, reporting time, reporting date. So reporting करने के बाद आरबीओ क्या करेगा, हो सकता है आपको उसी दिन आपको ब्रांच अलर्ट कर दे, या फिर हो सकता है आपको नेक्स्ट डे ब्रांच अलर्ट करे, हो सकता है आप में से किसी आ, कुछ लोगों को ब्रांच अलर्ट कर दे एक दिन के, एक दो दिन के अंदर, और किसी लोगों को क्या आरबीओ में ही रख दे। आरबीओ में रखने का मतलब क्या है, देखो आरबीओ में कुछ काम पेंडिंग रहता है जो <laughs> नया लोगों को करवाते हैं, ठीक है। सो आप वहाँ पे सात दिन रुक सकते हो, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन, तीन महीना, चार महीना, छः महीना तक भी, एक साल तक भी रुक सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको ब्रांच पोस्टिंग देंगे। सो ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। बट जो ब्रांच अलर्ट की बात आती है तो वहाँ पे भी वही इस सेम डे या फिर एक दो दिन के अंदर आपका ब्रांच अलर्ट हो जाएगा। अच्छा, कुछ लोग बोल पूछ रहे पूछ रहे थे कि सर हम रहे रहेंगे कहाँ पे। देखो जब एओ पे JOINING के बाद आरबीओ तक जाने के लिए, ब्रांच अलर्ट तक के लिए, ब्रांच में JOINING करने तक आपको क्या है कि जित जहाँ पे भी आप रुकेंगे वहाँ से बिल लाओ, ठीक है। होटल का बिल हो, आ, सारे कुछ आपको क्या करना है, JOINING के बाद ना एच आर एम एस में अप्लाई करना है और आपको वो रिम्बर्स हो जाएगा। मतलब एओ में JOINING के बाद जितने दिन लगाएंगे वो लगाने दो उनको, बस आप बिल तैयार करके रखो, ठीक है। तो ये रहा आ, ब्रांच। अच्छा ठीक है, ब्रांच अलर्ट करने के बाद, ब्रांच अलर्ट होने के बाद क्या होता है कि देखो रूम मुझे पूछ रहे थे सर आपका एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। मेरा तो ये जो प्रोसेस है ना ये तीन चार दिन लगा, चार पाँच दिन, पाँच दिन लगा था, ठीक है। सो मैंने संबलपुर में रोका था तीन चार दिन, उसके बाद चार, चार दिन, चार दिन शायद रोका था, उसके बाद ब्रांच में आया। सो ये मुझे एक, हमें क्या हुआ कि हेल्प मिला था कि आ, जो यूनियन होते हैं ना वो थोड़ा सा हेल्प करते हैं आपको, वो एओ में आपको ही आ, मिलेंगे, आपके साथ बातचीत भी करेंगे। सो यूनियन का जो बंदा है ना वो यहाँ पे आ, हमारे पास हम, हमारे लिए एक रूम ठीक है, रूम मतलब यहाँ पे गेस्ट हाउस ठीक था, आप मेरे गेस्ट हाउस के भी वीडियो देखे होंगे, ठीक है। गेस्ट हाउस ठीक किया था। सो हमने आके गेस्ट हाउस, दो लोग हम थे गेस्ट हाउस में, हम, हम आके रोके थे और गेस्ट हाउस में दस पंद्रह दिन रुकने के बाद हमने रूम वगैरह वहाँ पे थोड़ा सा देख के यहाँ पे जो स्टाफ है उनके मदद से हम एक रूम ठीक किए थे, ठीक है। और उसके बाद हम यहाँ पे रह रहे हैं। सो ये सब होता है, होता है और ब्रांच को रिपोर्टिंग करना है तो फिर आपका JOINING हो गया और वहाँ से आप आराम से ड्यूटी कर सकते हो, ठीक है। सो ये होता है एओ से लेकर JOINING मतलब ब्रांच अलर्ट तक का सफ़र। सो I hope मैंने मेरा जितने भी सारे एक्सपीरियंस है मैं आपके साथ शेयर कर दिया, ठीक है। आ, फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर कमेंट में पूछ सकते हो, या फिर और कुछ किसी के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप मुझे पूछ सकते हो, ठीक है। सो वीडियो को यही एंड करते हैं, तब तक के लिए take care, tata, bye bye.